कितनी ज़रख़ेज़ है नफ़रत के लिए दिल की ज़मीं, बीज बोया भी नहीं और फसल उगाती है।
हमारे दिल में आज भी औरंगाबाद है, कल भी औरंगाबाद रहेगा। नाम आप कुछ भी दो, हमारे लिए ये औरंगाबाद ही है। तुम ह्यूमन बोल के बात करो भाई, आप याहिया खान है, मैं पवन डोंगरे हूं, और याहिया खान पवन डोंगरे का इंटरव्यू ले रहे हैं, यही तो खूबसूरती है। हमारा घर जूना बाजार में था, बूढ़ी लाइन में थी। मोहल्ले की दादी हमारी दादी थी। हम बूढ़ी लाइन में पैर रखते बरोबर कोई भी घर रहो वो हमारा घर था। पर और उस ग्राउंड के ऊपर जैसी अजान होती थी तो मेरे सारे मुस्लिम दोस्त नमाज पढ़ने जाते थे और वो फुटबॉल गोदी में लेके मैं और मेरे दोस्त जो हम नॉन मुस्लिम फ्रेंड्स थे वो मस्जिद की सीढ़ी पे बैठते थे और आने जाने वाले जो बुजुर्ग थे वो हमारे सर पे हाथ मार के आगे जाते थे और हम जब वापस आते थे नमाज खत्म हो गई तो हमारा फुटबॉल का मैच शुरू हो जाता।
आदाब अर्ज़ है, MAHARASHTRA NEWS TODAY में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज का ये प्रोग्राम रूबरू मैं एक शेर के साथ शुरू करूंगा। कितनी ज़रख़ेज़ है नफ़रत के लिए दिल की ज़मीं, कितनी ज़रख़ेज़ है नफ़रत के लिए दिल की ज़मीं, बीज बोया भी नहीं और फसल उगाती है। हमारा ये मुल्क जिसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई ने यहाँ तक पहुँचाया, और ये हमारा गुलशन, हमारा ये चमन जिसकी फूलों की खुशबू सारी दुनिया में एक पैगाम लेकर गई थी, और वो पैगाम था अमन, चैन, भाईचारा, प्यार और मोहब्बत का। पिछले कुछ दिनों से पता नहीं क्या हो गया है, जो माहौल बनते जा रहा है वो हमारे जो हमारी परंपरा है, हमारे जो हमारे पुरखों के जो दिए हुए ख्वाब है या दिया हुआ रास्ता है या बताया हुआ रास्ता है, वो रास्ते से कहीं ना कहीं हम हट रहे हैं, जो हम सब के लिए चिंता का विषय है। आज हमारे जो मेहमान हैं डॉक्टर पवन डोंगरे साहब, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, उन्होंने आज बहुत खूबसूरत एक वीडियो रिलीज़ किया है शहर औरंगाबाद के नाम को लेकर, और वो वो वीडियो को हर कोई पसंद कर रहा है क्योंकि उसमें जो मैसेज है वो दिल का है और दिल से हुई दिल से निकली हुई बात दिल तक पहुंच जाती है। आज रूबरू में आज हमारे साथ जो डॉक्टर साहब हैं पवन डोंगरे साहब, उनसे बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया मैं। सर, आपका ये जो वीडियो वायरल हुआ है तो ये ख्याल आपको अचानक आया या आपने सोच समझ कर किया है?
नहीं या भाई, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया करना चाहता हूं कि आपने मेरे को एक मौका दिया लोगों तक के फिर से मेरी बात रखने के लिए।
वीडियो बनाना या इंटेंशनल बनाना ऐसा मेरा कोई मकसद नहीं था। मैं मेरा क्लिनिक का रूटीन का काम मैंने कंप्लीट किया। काफ़ी सारे दोस्तों के फ़ोन आ रहे थे और कुछ लोग चिंता में थे, कुछ लोग थोड़े परेशान थे, सभी तरीके के लोगों के फ़ोन थे। और बाद में जब मैं क्लिनिक वाइंड अप करने वाला था तो मुझको ऐसा लगा कि लोगों को तक अपना एक मैसेज पहुंचाना चाहिए और बस मैंने अपना कैमरा ऑन किया, वो वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया और मैंने लोगों तक दिल की बात की। ना मैंने उसमें किसी तरह का सोचा था कि मेरे को ये बोलना है, जो मेरे मन में था वो मैंने मेरे जुबान पे लाया और वही चीज़ का वीडियो है। और आज उसको साठ हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने व्यू कर लिए है, डेढ़ दो हज़ार लोगों ने उसको शेयर किया है, प्लस उसको लाइक्स भी सोलह सौ के ऊपर उसको लाइक्स थे जब मैं शाम को देखा था। तो दिल से निकली हुई बात है और जो मेरे दिल में था वो मैंने बात की है।
आप इतने सॉफ्ट बात करते हैं, आप इतना, और इस खास बात तो ये है कि आप एक नेशनल सियासी पार्टी के प्रवक्ता भी है।
जी।
और आमतौर पर लोगों में ये भावना है, ये लोग ये सोच रहे हैं कि जिस हुकूमत ने ये किया उस हुकूमत में राष्ट्रवादी और कांग्रेस दोनों वहाँ पर मौजूद थे, उसके बावजूद भी ये फैसला लेने से रोक नहीं पाए। एक गुस्सा, एक गम है।
करेक्ट। देखिए, इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी हमने भी लेने की कोशिश की। पार्टी के लोगों को पहले से जो 20 कलमी कार्यक्रम था अहमद पटेल साहब का, उसके अंदर भी आप देख लीजिए, बोला यह गया था कि कांग्रेस के तरफ से कभी भी किसी शहर का, औरंगाबाद का ही नहीं, किसी भी दूसरे शहर के नामांतर को हम लोग कभी भी सपोर्ट नहीं करेंगे। उस दिन की जो घटनाएं थी, घटनाक्रम थी, आप सब लोगों के सामने है। सीएम साहब का जो उस समय के सीएम थे आदरणीय उद्धव ठाकरे जी, उनका लग ही रहा था कि वो क्विट करने वाले हैं या फिर वो जो हालात थे आप लोगों के सामने है। मंत्रिमंडल की जब बैठक हुई, कैबिनेट के बैठक के अंदर का एक नियम होता है कि कभी भी किसी सीएम ने अगर प्रस्ताव रखा तो जनरली उसको कोई विरोध नहीं करते। हमने हमारे पार्टी के वरिष्ठ कुछ लोगों से बात भी की, उनको भी पूछा था, तो उनका भी यही स्टेटमेंट था कि खास तौर पे सीएम ने अगर कोई प्रस्ताव रखा तो लोग जनरली उस चीज़ को अपोज नहीं करते। और वैसा ही उस दिन भी हुआ। वो हालात, वो सारी चीज़ें, मगर वो जो भी थी वो हो गई। होने के बाद में आज हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं नाना भाऊ पटेल है, उनका एक स्टेटमेंट मैंने पढ़ा, पेपर के जरिए वो स्टेटमेंट मैंने पढ़ा कि उसमें उन्होंने कहा कि भाई वो निर्णय वहां से पास हो चुका है, जो तीर था वहां से छूट गया है, अब वो आगे निशाने पे लगता है नहीं लगता है ये दूसरी बात है, लेकिन वहां का जो रोल था, जो वहां का इशू था, वो कंक्लूड हो चुका है,
वो हो चुका है सर। सर, आपकी पार्टी के यहाँ के शहर अध्यक्ष ने भी इस्तीफा दिया है और वैसे ही राष्ट्रवादी के बहुत सारे लोग इस्तीफा दे रहे हैं, आपके बड़े बड़े यहाँ के जो लीडर थे वो भी इस्तीफा दे रहे हैं, तो आप उन लोगों से क्या कहना चाहेंगे और आ, क्या इस्तीफा देने से इसका मसले का हल हो सकता है?
देखिए, मेरा एक पार्टी पर्सन बोलकर बात करने के बजाय मैं औरंगाबाद शहरियान बोल के मैं बात करना चाहूँगा। मैं ये कहना चाहूँगा कि सॉल्यूशंस ढूंढना चाहिए। अगर कोई मुसीबत, कोई प्रॉब्लम आ गया तो उसके ऊपर हम लोग क्या सोल्यूशन निकालते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। आप जब किसी ओहदे पे रहते हैं तो आप उस ओहदे पे रह के ताकत की लड़ाई लड़ सकते हैं, लेकिन अगर आपने वो ओहदा छोड़ दिया तो उसके पश्चात आपकी जो पोटेंशियलिटी रहती है उसमें वर्क करने की, वो कम हो जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो लोगों ने इस्तीफा दिया, ठीक है, भावना के इसके अंदर उनको, हमको भी बुरा लगा, उनको भी बुरा लगा है, बट नेचुरल है। मगर इस्तीफा देने के बजाय में अगर उसका और उस पर आगे जाके हम काम करते हैं और ये सोचते कि भाई ये हो गया, ठीक है, लेकिन इसको रोका कैसा जाए, या इसमें कोई रास्ता है क्या, इसमें कोई वे आउट है क्या, हमारे पार्टी के लीडर्स के पास हम सब मिल के चलते, सारे लोगों के पास में जाके उनसे बात करते कि साहब देखिए ये हमको पसंद नहीं आया। और देखिए स्कूल में जब कोई बच्चा पढ़ाई करता है या कुछ पढ़ता है तो अपने प्रिंसिपल को कुछ कह सकता है क्या? नहीं कह सकता है। उसी तरीके से हर पार्टी के अंदर जब ऊंचे दिग्गज लोग कोई निर्णय लेते हैं तो कार्यकर्ताओं की इच्छा रहो मत रहो, पदाधिकारियों की इच्छा रहो मत रहो, कहीं ना कहीं उसको पार्टी लाइन के ऊपर लेके आगे जाना पड़ता है। ये मुसीबत का काम हर पार्टी में होता है, हर पक्ष में होता है। तो उसी तरीके की घटना यहां पर भी घट गई। हमारे दिल में आज भी औरंगाबाद है, कल भी औरंगाबाद रहेगा। नाम आप कुछ भी दो, हमारे लिए ये औरंगाबाद ही है। और यही तो खूबसूरती है हमारी शहर की। हमारा, हम अगर किसी को कहे बचपन से तो हम क्या कहते हैं कि भाई हम औरंगाबाद में पले बड़े। आप अचानक नाम बदलने की बात अगर करते हो, क्या रीजन थे वो सब छोड़ दीजिए आप। मैं एक शहरियान के रूप में बात कर रहा हूं, बोल रहा हूं, पार्टी की लाइन पे मैं बात नहीं कर रहा। औरंगाबाद शहर के किसी भी आदमी को अगर आप पूछेंगे कि यार आपका नाम बदल के हम चेंज कर रहे हैं, देखिए कुछ पॉलिटिकल इवेंट्स छोड़ दीजिए, एक दो पॉलिटिकल पार्ट है जिसके अंदर लोगों की जहनियत बदल गई। आपने इंटरव्यू में शुरुआत में कहा कि पर्टिकुलरली लोग वही है, जगह वही है, लेकिन लोगों की जहनियत में परिवर्तन आ रहा है। और जिस तरीके का परिवर्तन लोग लेकर आ रहे हैं या उनके दिमाग में डाला जा रहा है वो अच्छा नहीं है, वो जहरीला है। रिलीजन, कास्ट, इस चीज के बेस के ऊपर जब आदमी बात करना शुरू करता है तो कहीं ना कहीं सामने वाले का उसका तिरस्कार मन में आना शुरू हो जाता है। मेरे ऐसा सेकुलर आदमी तो वही सोचता है कि भाई कभी भी किसी व्यक्ति ने बात करते समय तुम ह्यूमन बोल के बात करो, भाई आप याहिया खान है, मैं पवन डोंगरे हूं, और याहिया खान पवन डोंगरे का इंटरव्यू ले रहे हैं, यही तो खूबसूरती है। इसके लिए याहिया खान को यह बोलने की जरूरत नहीं है कि मैं किस चीज को समाज को बिलोंग करता हूं, या पवन डोंगरे को यह बोलने की जरूरत नहीं है। आप ह्यूमंस बोलकर बैठे हैं, तो आपने कभी भी इसको मेंटेन करना चाहिए। मुझको मेरे बचपन की बात याद आती है, मैं बुडलैंड में रहता था। मेरे वालिद साहब एडवोकेट हीरालाल डोंगरे, स्वर्गीय हीरालाल डोंगरे, काफ़ी लोग उनको पहचानते हैं। जितने लोग नाम सुनेंगे वो बोलेंगे हम उनको पहचानते हैं। हमारा घर जूना बाज़ार में था, बुढ़ी लाइन में थी। मोहल्ले की दादी हमारी दादी थी। हम बुढ़ी लाइन में पैर रखते बरोबर कोई भी घर रहो, वो हमारा घर था। यानी उसमें ज़रूरी नहीं कि हम हमारे घर में चले गए तो वो सिक्यून है। हमने बुढ़ी लाइन में अगर पैर रख दिया, हम किसी के भी घर में गए तो उनकी दादी को हम दादी बोलते थे। और ये जो गंगा जमुना तहजीब थी, ये कल्चर था, ये इतना खूबसूरत था। शाम को साढ़े पाँच, छह बजने के बाद में हम लोग फुटबॉल खेलते थे वहाँ पर ग्राउंड पर। और उस ग्राउंड के ऊपर जैसी अजान होती थी तो मेरे सारे मुस्लिम दोस्त नमाज़ पढ़ने जाते थे और वो फुटबॉल गोदी में लेके मैं और मेरे दोस्त जो हम नॉन मुस्लिम फ्रेंड्स थे, वो मस्जिद की सीढ़ी पे बैठते थे। और आने जाने वाले जो बुज़ुर्ग थे वो हमारे सर पे हाथ मार के आगे जाते थे और हम जब वापस आते थे, नमाज़ खत्म हो गई तो हमारा फुटबॉल का मैच शुरू हो जाता था।
बड़ी बड़ी अच्छी बात कही सर। आ, सारी दादियाँ हमारी दादी होकर हुआ करती थी। सर जैसे क्योंकि आप ये सियासी को सवाल है आप एक सेकुलर जमात से ताल्लुक़ रखते हैं और बहुत सारे सेकुलर जमातें हैं जो आज इस हुकूमत के सामने जो मौजूदा हुकूमत है उसके उसके सामने बैठफुक पर है। उसका कारण है आप अपनी बात अपने सेकुलरिज्म की जो बात मजबूती की जो बात एकता की बात उतनी ताकत से नहीं रख पा रहे हैं। क्या ये वजह है जो आज उरूज पर है वो लोग?
याहिया खान साहब, जिसका दिल साफ़ होता है ना, वो किसी भी स्टेज पे से किसी भी चीज़ के बारे में बात कर सकता है। और जिसके दिल में कपट होता है ना, वो कोई भी बात खुल के नहीं कर सकता है। ये सियासत के बैठे हुए कुछ नुमाइंदे आपस में दरार डालने की जो कोशिश करते हैं, हम उनको बलि पड़ते हैं। यानी हम उन लोगों की डाली हुई जो दरार रहती है,
उसमें कामयाबी तो मिल रही है।
उन्हीं उसकी कामयाबी क्यों मिल रही मैं आपको बताता हूँ। देखिए, दो व्यक्ति आपस में जब तक एक में एक पे विश्वास रखेंगे ना, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन जिस दिन वो विश्वास टूट जाता है ना, तो भाइयों के बीच में भी झगड़ा होता है। मैं समाजों के बीच में की बात नहीं कर रहा हूँ, घर के भाइयों की बात कर रहा हूँ। अगर आपका विश्वास आपके भाई पे से उठ जाए तो आप दोनों का एक में के प्रति घृणा स्टार्ट हो जाती है। ये लोगों का जो काम है, कुछ जो सियासी पार्टियाँ है जो खास तौर पे पोलराइजेशन फैला रहे हैं पूरे भारतवर्ष में। जैसा मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, संविधान की पुस्तक में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो आर्किटेक्ट है हमारे संविधान के, रचयिता है, आप पूरा बुक उठा के पढ़ लीजिए, कहीं पर भी वर्ड हिंदुस्तान आपको नहीं मिलेगा। यह वर्ड कहाँ से आया?
हमारा पहले वर्ड क्या था? इंडिया और भारत। लेकिन अचानक एक वर्ड सामने आ गया, हिंदुस्तान। जो अफगानिस्तान के बॉर्डर पे के लोग थे, जो हिंद सागर, महासागर कहते थे, और वो बोलते थे कि हिंद के पास जो लोग बाशिंदे बसते हैं उनमें बहुत दोस्ताना है। तो हिंद दोस्तान, ये वर्ड उन्होंने उस जमाने में हमको दिया था। ये किताब में लिखा हुआ नहीं है, ये उन कबीलों के सरदारों का हमको दी हुई एक पदवी थी, रिवॉर्ड था कि हिंद महासागर के बाशिंदे, और वो दोस्ताना उनके अंदर था। जो हमारे राजा महाराजा जो लोग थे वो बहुत फ्रेंडली थे। तो हिंदुस्तान के लोग ऐसा वो कहते थे कि हिंद दोस्तान। अनफॉर्चुनेटली कुछ दिनों से मैं देख रहा हूं हिंदुस्तान हो गया है, और ये वर्ड कहां से आया? और बैड लक ऐसा है कि इसको तो आजकल सारे लीडर्स बात कर रहे हैं, सारे लीडर्स तो छोड़िए, हर कम्युनिटी का आदमी हिंदुस्तान बोलने लग गया है। तो वो तो आइडियोलॉजी किसी ने इंप्लांट की ना, और हमने उसको एब्जॉर्ब किया। मेरा आपको ये बोलना है कि अगर हमारे अंदर का ट्रस्ट आपस का टूटेगा ही नहीं, तो दुनिया का कोई भी आने दो, हमारे बीच झगड़ा नहीं होगा।
नहीं होगा। सर, पिछले महाराष्ट्र की जो पिछली हुकूमत अभी अभी जो अभी रिसेंटली गई है, वो ढाई साल में अच्छे काम किया। उद्धव उद्धव ठाकरे साहब ने एक बहुत अच्छी इमेज कमाई, बहुत अच्छे तरीके से काम किया, और खुसूसन कोविड के जो बीमारी में जो जो हमारे सामने संग, बहुत बड़ा संकट खड़ा था, उसको बहुत खूबी से उन्होंने निभाया। हर समाज का आदमी उनके तरफ रागिब हो गया, उन्हें चाहने लगा। ढाई साल के बाद ये जो हादसा हुआ, या अभी कुछ लोग फूट गए, अपनी नई हुकूमत बनी, तो यहाँ पर कांग्रेस का जो रोल था, कांग्रेस ने कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारी को निभाने में पीछे रही, ऐसा लगता है।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कांग्रेस के पास में 44 एमएलएज है। देखिए, वो 44 के 44 एमएलएज उद्धव ठाकरे जी के साथ में लास्ट मोमेंट तक साथ में खड़े थे। इनफैक्ट हमारे जो आदरणीय अशोकराव चौहान साहब है, लीडर है, उन्होंने उद्धव ठाकरे जी को उस दिन दोपहर में भी कहा था कि अगर आपको कांग्रेस के वजह से प्रॉब्लम हो रही है तो हम सब लोग बाहर रह के आपको सपोर्ट देने के लिए तैयार है। आप आपके लोगों को बुला लीजिए और उनको बोलिए कि कांग्रेस के जो लोग हैं वो बाहर से सपोर्ट देंगे, हमको पद नहीं चाहिए, लेकिन हम आपको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि ढाई साल हमने आपके साथ में काम किया है। और हैट्स ऑफ उद्धव ठाकरे जी को कि ढाई साल में जब कोरोना का टाइम था, जब से वर्स्ट टाइम था, उस टाइम में भारत के जो पांच टॉप सीएम्स थे उनमें से उनका नाम गया है। आप इमेजिन कीजिए कि उससे पहले चलिए, उससे पहले जब वो सीएम बने थे तब केंद्र सरकार ने एनआरसीए का और उसका बिल लेकर आया था। उसका विरोध सबसे पहले उद्धव ठाकरे जी ने किया और वहीं से उन्होंने लोगों के दिल में जगह बनानी शुरू कर दी कि ये व्यक्ति सारे लोगों को एक साथ लेके चलने में कामयाब होने वाला है। और उन्होंने और ही इज अ जेंटलमैन, यानी उनकी इमेज ही नहीं, वो सचमुच में जेंटलमैन है।
जेंटलमैन इमेज बनी एक,
उन्होंने जिस तरीके से उन्होंने राजीनामा दिया, उन्होंने सिर्फ अपने पद का राजीनामा नहीं दिया, उन्होंने राज्यसभा का जो सभासद था वो भी उन्होंने छोड़ दिया। तो उनको कोई पार्टी के या किसी पद के वो मोहताज नहीं थे, उन्होंने छोड़ा।
दूसरी बात, ये जो शहर की घटना उन्होंने लास्ट मोमेंट पे जो की, मुझको जो उसमें विषय लगता है वो उसमें बहुत सिंपल उनके ध्यान में था। 25 साल पहले से इशू चल रहा था, 25 साल के बाद में अचानक अगर ये जो नई सरकार बनी, ये सरकार पहला एजेंडा में वो इशू लेके उसको कंक्लूड करने के फिराक में थी और इनका जो बचा कुचा भी टेन्योर था उसको डिस्ट्रॉय करना उनका मकसद ये नजर ही आ रहा है। आप इमेजिन कीजिए कि कभी हमने सोचा था क्या तीन दिन पहले कि जो आज के करंट सीएम है वो ऐसे बाजू निकल जाएंगे, उनके साथ में कुछ आमदार, वो कितनी संख्या है वो तो जब फ्लोर टेस्ट होगा तभी पता चलेगा, लेकिन रूमर्स तो है कि उनके साथ इतने हैं उतने हैं, जितने भी होंगे, मगर बगैर फ्लोर टेस्ट के जब कोर्ट ने जो निर्णय दिया, उद्धव ठाकरे जी ने उसको सर आंखों पे लिया। उन्होंने राष्ट्रवादी कांग्रेस ने, कांग्रेस ने, राष्ट्रवादी के पास में छप्पन थे, उनके पास में पहले 56 थे, राष्ट्रवादी के पास 52 थे, कांग्रेस के पास भी 44 थे और अन्य जो लोग मिलके थे।
सही है, सही है। सर, आपको, आप, आपके, आप पॉलिटिक्स में हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं आप, आपको क्या कारण लगता है क्यों जो जिस तरह वो बता रहे हैं कि हमको मिलते नहीं थे ठाकरे साहब, हमारी बात सुनते नहीं थे, और कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस ने ही ज़्यादा मलाई चखी है, हमको कुछ मिलता नहीं था।
देखिए, लोग बहुत इजीली पॉइंट आउट कर देते हैं, लोग बहुत इजीली एलिगेट कर देते हैं। गवर्नमेंट में सभी लोग थे। पहले तो शुरुआत में यह बोला गया था कि ये तीन पहिए की सरकार है और नहीं चलेगी, और पूरी ताकत विरोधी पक्ष ने लगा दी थी। भारतीय जनता पार्टी विरोधी पक्ष ने पूरी ताकत लगा दी थी कि इनको किसी भी तरीके से गिराना है। मगर कुछ इंटेलिजेंट लोगों ने उस तीन पहिए को इनको उदाहरण दिया था कि ये रिक्शा है और तीन पहिए का रिक्शा भारत में सबसे ज्यादा चलता है, गरीबों लोग उसमें एक साथ बैठते हैं, शेयरिंग में बैठते हैं और वो रिक्शा ड्राइवर आपको सेफ घर तक पहुंचा देता है।
गरीबों की सवारी है,
और यही चीज महाविकास आघाड़ी ने साबित कर दिया है। ढाई साल के टेन्योर में कोरोना के जैसा टाइम स्मूथली लोगों का निकल गया। इससे बड़ा और अचीवमेंट इस सरकार को और क्या मिलेगा? बहुत बड़ा अचीवमेंट मिला है। कोरोना का टाइम जिस तरीके से निकाला है महाराष्ट्र ने और महाराष्ट्र में डिजास्टर नहीं होने दिया, इससे बड़ा सक्सेस और दूसरा कुछ नहीं हो सकता।
कुछ नहीं हो सकता। सर, आखिरी सवाल, जिस तरह कुछ सियासी पार्टियां नफरत फैला रही है, नफरत फैलाने का जो भी मौका हाथ लगता है उसे उसे उन्हें वो कैश कर लेते हैं, जबकि जो अपोजिशन में है वो मोहब्बत का पैगाम लेकर क्यों नहीं आगे बढ़ते ऐसा स्ट्रांगली, तो कि ताकि नफरत फैलाने वालों को मोहब्बत से जवाब दिया जाए।
यार भाई, मैं आपको पहचानता हूं, आपके जो फादर है वो इस शहर के ही नहीं, हमारे पूरे महाराष्ट्र के एक नामवंत शायर थे। तो शायरी के रूप में ही मैं आपको इसका जवाब देना चाहता हूं इसका कि नफरतों का असर देखो, नफरतों का असर देखो, इंसान तो ठीक है, जानवरों में भी बंटवारा हो गया। इन आरएसएस के दौर में न जाने कब गाय हिंदू हो गई और बकरा मुसलमान हो गया। जिस तरह की राजनीति आरएसएस के लोग फैला रहे हैं, जिस तरीके की राजनीति आरएसएस के लोग फैला रहे हैं कि हरा रंग मुसलमान का है, लाल रंग हिंदू का है, वो दिन दूर नहीं भाइयों, जब मार्केट की सारी हरी सब्जियां मुसलमानों के हिस्से में आएगी और हम हिंदुओं के हिस्से में सिर्फ लाल गाजर और टमाटर ही रह जाएंगे। लेकिन ये सोच के तुम्हारे हमारे तरह वो बेचारा टरबूज बहुत परेशान है जो ऊपर से तो हरा है पर काटो तो अंदर लाल है। यह आपके सवाल का सवाल का पूरा जवाब था कि जो नफरत की राजनीति जो सियासी लोग आरएसएस हो या उनकी तरह और जो पोलराइज करने वाले लोग हैं वो हर इसमें है। ये लोगों की वजह से हमारे भारत के अंदर ये जो तकलीफें आ रही है सामने आ रही है। भारत एक बहुत ही सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा है, सारे जहां से अच्छा। और अगर इसको मेंटेन करना चाहते हो तो वो जो मोहल्ला कल्चर हमारे पास एटीज में था उसको लाने की जरूरत है। जो बच्चे हमारे ग्राउंड पे जाके एक साथ खेलते थे उनको एक जगह पे लाने की जरूरत है। स्कूल्स के अंदर जिस तरीके का माहौल था उसको फिर से लाने की जरूरत है। और इसको लाने के लिए हमको किसी दूसरे को बदलने की जरूरत नहीं है। जितने लोग इंटरव्यू देख रहे हैं उसने खुद को बदलना है सिर्फ, और उसने ये बोलना है कि ये कितने भी नफरत फैलाए हम इस नफरत के बलि नहीं पड़ेंगे और हम हमारी जो खूबसूरती है औरंगाबाद शहर की, प्यार की, अमन की, मोहब्बत की, उसको वैसे ही मेंटेन करेंगे।
मेंटेन मेंटेन करेंगे। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। सर ने जो हमें वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इससे पहले भी कहा था और मैं कहता रहता हूँ कि इस ज़मीन पर सबसे ज़्यादा खून अगर इंसानों का बहाया गया तो वो मज़हब के नाम पर बहाया बहाया गया। आज महंगाई, बेरोज़गारी और हमारे जो बच्चों का एजुकेशन, हमारे हॉस्पिटल्स, इन बातों पर ध्यान देने के बजाय हम एक दूसरे के दिलों में नफ़रत के बीज बोने की कोशिश कर रहे हैं और कहीं किसी हद तक कामयाब भी हो रहे हैं। जबकि हमारा हिंदुस्तान, हमारा भारत गांधी जी का भारत है और वो गांधी जी जिसने दुनिया को अमन, प्यार, मोहब्बत का पैगाम दिया। हम चाहते हैं कि हमारा भारत फिर से वैसा हो जाए और इसमें हम सबको अपने अपने हिस्से का काम करना पड़ेगा ताकि हमारी आने वाली नस्लों के लिए ये ये ज़मीन, ये भारत, ये हमारा गुलिस्तान एक अच्छी ज़िंदगी की, एक अच्छी ज़िंदगी जी, जीने का मौका फराहम कर सके। अगले हफ्ते ऐसे ही किसी मेहमान के साथ मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगा। तब तक के लिए मैं अपनी टीम के साथ इजाज़त चाहता हूँ। जय हिंद, खुदा हाफिज़, नमस्कार।